तो है गाईज इट्स मी सेंजी वेलकम बैक टो एसके मिक्स जोस्तो प्रिवे में इस तरह का एक वीडियो दिखाए इस तरह का वीडियो अभी के टाइम में इंस्टाग्राम रिल्स पे बहुत एदा ट्रेंडिंग पे चल रहा है तो आप लोगर इस वीडियो को बनाना चाहते हो तो इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक आप लोगो देखना है मैं हमेसे के तरह इस बार भी बहुत ही इस वे में सारा कुछ एक्स्प्लेइन करूँगा ताकि आप लोग बहुत यासन से इस वीडियो को क्रेट कर सेको तो guys first time क्या करना है टर्व एपन आप्लिकेशन को प्लेश्टोर से डाउनलोड करके इस आप्लिकेशन के अंदर जाकर tap to connect करना है उसका उत्कापकाट आप्लिकेशन को ओपेंड करें यह अप्लिकेशन आप्लिकेशन आपको मेरे टेलिगाम चनल पर पीन किया हो मिल रहेगा आप लोग बहुत आशन से डाउनलोड कर सकतो डाउनलोड करने के बाद आप लोग को न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है उसके बाद गाईज एक वीडियो का लिग में प्रोवाइट कर दूंगा आठ सेगंड का इससे फर आप लोग एड कर लीजे आप लोग देखिए अपर में एक बॉक्स वाल आइकोन इस पर क्लिक कर लिजे तो इस तरह का इंटरफेस हो जाएगा अब नीचे देखे एड ओडियो करके आ रहे इस पर एक बार क्लिक करें एक श्टक्ट इड पर इस बार क्लिक कर लिजे अब गाईज एक 14 सेगंड का वीडियो में प्रोवा इस पर लेता हूं तो आप लोग भी कर लिजेगा तो गाईज मैंने यहाँ पर 12 फोटो इड हो चुका है तो आप लोग भी एड कर लिजेगा आप लोग कोई सवी फोटो इस तरह से साइज में छोटा हो रहे तो दोनों फिंगर से जूम करके हर एक फोटो को आप फूल स्क स्किन में कर लिजेगा तो देखिए यह लास्ट वाला फोटो साइज में छोटा है तो इस तरह से जूम करके फूल स्किन में आप लोग कर लिजिए अब इतना तक हो जाने के बाद गाईज आप लोग को क्या करना है सभी फोटो का डिवेशन जीरो पॉइंट फॉर सेकंड करना है देखिए फार्यट का इस तरह से खीच लाना है ऐसे जो पर फोइंट फो क्यों हो चुकरै करें करना है अब सब YOU Sud सिस्था से करें ताक्कि यह शेबल हो जाए अब सक्टेंड पूर्प को इस तरह से निकर सक तो यह और किस्स Children कर सकते हो और यहां लाश तक आप लोग सभी फोटो का डिरोवसन 0.4 सगंड करना है तो यह प्रॉससं मैं कर लेता हूं मैं लाश चेस्ट सभी फोटो का डिरोवसन मैं 0.4 सगंड करके कर लिया हूं अब इतना तक हो जाने के बाद guys सभी photo में animation एड़ करना है तो first photo पर click करें नीचे दिखे का option है animation इस पर click करें उसके बाद guys combo पर click करना है यहाँ पर side में देख सकतो combo है इस पर click करें यहाँ पर थोड़ा सा slide करना है यहाँ पर pendulum 1 and next photo में guys pendulum 2 उसको फिर से guys alternate करके pendulum 1 को add करें next photo म pendulum 1 को and pendulum 2 को last तक आप लोगे सभी photo में add कर लिजेगा alternate करके तो यह process में कर लेता हूँ तो guys देख सकतो सभी photo में comment है इसको add करे add करने के बाद guys इसको खीच के photo जितना तक है उतना तक करना है यहाँ पर आप लोगो लास तक नहीं करना है photo जितना तक है इस तरह से कर लिजेगा और guys इस वीडियो में कुछ भी नहीं करने है आपका जो वीडियो अबन कर रेड़ी हो चुका है तो guys आज का